Hello everyone. Today we will study in this video topic about media and democracy means संचार माध्यम और लोकतंत्र. So let's start. In a democracy, the media plays a very important role in providing news and discussing events taking place in the country and the world. लोकतंत्र में देश और संसार के बारे में न्यूज़ देने और उस उनमें होने वाली घटनाओं पर डिस्कशन करने में जो media है इसके इसका जो भूमिका है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। It is on the basis of this information that citizen can for example learn how government works. उदाहरण के लिए जो media है इससे नागरिक जान सकते हैं कि सरकार किस तरह से काम कर रही है, किस प्रकार का काम कर रही है। And often if they are if they wish today to they can take action on the basis of this news stories. और यदि लोग चाहें तो इन समाचार के आधार पर कार्रवाई भी कर सकते हैं। Some of the ways in which they can do this is by writing letters to the uh, concerned mini-, concerned minister, um, organizing a public protest, st-, starting a, uh, signature campaign, asking the government to, uh, rethink its program, etc. और ऐसा वे संबंधित मंत्री को पत्र लिखकर सार्वजनिक विरोध आयोजित करके हस्ताक्षर अभियान आदि चलाकर सरकार से पुनः उसका, उसके जो कार्यक्रम है उस पर विचार करने का आग्रह करके कर सकते हैं। Given the role that the media plays in, in providing information, जानकारी देने के संबंध में संचार माध्यम की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण देखते हुए आवश्यक है कि जानकारी संतुलित होनी चाहिए। It is important that the information information be balanced. Let us understand what we mean, mean by a balance media report by reading two versions of the same news events given the, given on the next page. जानकारी देने के संबंध में जैसा कि मैंने बताया कि संचार माध्यम की महत्वपूर्ण भूमिका को देखते हुए आवश्यक है कि जो भी जानकारी दी जाए वो संतुलित होनी चाहिए। और हम अपने अगले पे, पेज में दिए गए एक समाचार के भिन्न दो रूपों को भी पढ़कर समझें कि संतुलित संचार माध्यम का क्या तात्पर्य होता है। तो जैसा कि मैंने बताया था अभी कि दो जो अ, समाचार के दो भिन्न रूप हैं उसको पढ़ के समझने के लिए यहाँ बताया गया है। तो यहाँ ये जो दो रिपोर्ट है, एक है न्यूज़ ऑफ इंडिया रिपोर्ट और एक है ये इंडिया डेली रिपोर्ट। ये दो न्यूज़पेपर के रिपोर्ट्स हैं, अलग-अलग न्यूज़पेपर। जैसे यहाँ पे बताया जा रहा है crackdown on polish polluting factories, protesters block roads and distribute Dispute disturb disturb traffic means प्रदूषण फैलाने वाले कारखाने पर वज्रपात, विरोधियों द्वारा चक्का जाम, यातायात रुका। ये पूरा एक न्यूज़ है जो कि न्यूज़ ऑफ इंडिया रिपोर्ट के द्वारा है। और ये जो न्यूज़ है India Daily report, closure of factories case cases unrest means कारखानों के बंद होने से घोर अशांति। और ये जो दो रिपोर्ट हैं, ये प्रदूषण और कार मतलब कारखाने के कारण जो प्रदूषण हो रहा था उसके बारे में ये न्यूज़ है। और यहाँ पे ये पूरा बताया गया है कि जैसा मैंने इधर बताया था कि जो भी दो अलग-अलग माध्यम भी हैं न्यूज़ के, तो उनमें संतुलन होना चाहिए। दोनों न्यूज़ अगर एक ही न्यूज़ दो पेपर में छपी है अलग-अलग तरीके से, तो ऐसा ना हो कि उनमें किसी तरीके का अंतर हो, बल्कि दोनों का भले न्यूज़पेपर अलग है, न्यूज़ के हेडलाइंस अलग है, लेकिन न्यूज़ एक है, तो उनमें सेम जो मेन पॉइंट है वो सेम होना चाहिए। आगे हम देखेंगे the fact is that if you had read either newspaper you would only know one side of the story. वास्तविकता तो यह है कि यदि आप इनमें से केवल एक समाचार पत्र को पढ़ेंगे तो भी विषय का एक ही पक्ष, तो विषय का एक ही पक्ष जान पाएँगे। If you had read the News of India you would most likely think of the protesters as a nuisance. अगर यदि आप न्यूज़ ऑफ इंडिया पढ़ते पढ़े होंगे तो आपको विरोधियों की बातें व्यर्थ उत्पात लगती। Their distribute distributing traffic and continually polluting the city with their factories leaves leaves you with a bad impression about them. और यहाँ ये बताया गया है कि अगर आप इस ये जो न्यूज़ ऑफ इंडिया ये वाली जो न्यूज़ है अगर इसको आप पढ़ेंगे तो इसमें पता चलेगा कि जो विरोधी है उनकी बातें बेकार की हैं और उनका यातायात व्यवस्था में बाधा उत्पन्न करना और अपने कारखाने से शहर में प्रदूषण फैलाते रहना आपके मन में उनकी बुरी छवि अंकित करता है। But on the other hand if you had read the story in the India Daily, पर अगर दूसरी ओर यदि आपने इंडिया डेली पढ़ा होगा तो आप जानेंगे कि you would know that the protest are because a lot of livelihood will be lost if the factories close because the relocation efforts have have not been adequate.
Neither of these stories is a balanced report. A balanced report is, इसको मैं अभी आगे बताऊंगी, पहले इसका मतलब समझ लेते हैं कि यहाँ बताया गया है कि अगर दूसरी, दूसरी ओर यदि इंडिया डेली आप पढ़े होंगे तो आपको ये जान, जानेंगे कि कारखाने बंद होने पर बहुत से लोग अपनी रोजी रोटी खो देंगे क्योंकि पुनर्स्थापन के प्रयास अपर्याप्त हैं और इन दोनों में से एक भी विवरण संतुलित नहीं है। तो संतुलित रिपोर्ट, जैसा कि मैंने बताया कि अगर दो न्यूज़पेपर में दो न्यूज़ एक ही मैटर पे न्यूज़ है तो उनमें बैलेंस होना चाहिए, लेकिन इन दोनों न्यूज़ पेपर में जो न्यूज़ है वो बैलेंस नहीं है क्योंकि इसमें अलग बताया गया है और इसमें अलग बताया गया है। तो बैलेंस रिपोर्ट क्या है? A balance report is one that discussion, discuss all point of view of a particular story and then leaves it to the readers to make up their minds. तो बैलेंस रिपोर्ट या संतुलित रिपोर्ट वह होती है जिसमें किसी भी विषय पर हर दृष्टिकोण से चर्चा की जाती है, फिर पाठकों को स्वयं अपनी राय बनाने के लिए स्वतंत्र छोड़ दिया जाता है। Writing a balanced report, however, depends on the media be, uh, being independent. जो बैलेंस रिपोर्ट होता है उसे लिख पाना संचार माध्यमों के स्वतंत्र होने पर निर्भर करता है। Um, An independent media means that no one should control and influence its coverage of news. मतलब स्वतंत्र संचार माध्यम से तात्पर्य है कि उनके द्वारा किए जा, दिए जाने वाले समाचार को कोई भी नियंत्रित या प्रभावित न करे। No one should tell the media what can be include, included and what should not be included in a news story. An independent media is important is a democracy as you read above. It is on the basis of the information that the media provides that we take action as citizens. So it is important that this information is reliable and not be, biased. तो यहाँ बताया जा रहा है कि समाचार विवरण देने में उन्हें कोई भी निर्देशित ना करे, न करे कि उन्हें क्या सम्मिलित किया जाना है और क्या नहीं। लोकतंत्र में समाचार स्वतंत्र संचार माध्यमों का होना अत्यंत महत्वपूर्ण है। जैसा कि आपने ऊपर पढ़ा कि संचार माध्यमों द्वारा जो प्रदान की गई जानकारी के आधार पर ही हम नागरिकों के रूप में कार्रवाई करते हैं, इसलिए यह आवश्यक है कि यह जानकारी विश्वसनीय और तटस्थ हो। सो, आज के इस वीडियो में जो टॉपिक है, हम जो स्टडी कर रहे थे मीडिया एंड Democracy, ये आज हम इतना ही स्टडी करेंगे। I hope that you have understood well what was taught to, in today's topic. Next topic of this, next topic of this point we will study in our next video. Thank you for watching.